दोस्तों, जीवन में कई चीजें अनमोल होती हैं, लेकिन उनमें सबसे महत्वपूर्ण है समय. आज की कहानी एक ऐसे लड़के की है, जिसने समय की बरबादी को समझा और अपनी मेहनत से सभी को चौंका दिया. यह कहानी समय की अनमोलता की है, एक छोटे से गाम के लड़के की, जिसने समय की कीमत समझ कर अपनी किस्मत बदल दी. तो चलिए, इस अद्भूत यात्रा पर निकलते हैं, और जानते हैं कि समय का सही उप्योग कैसे सफलता की कुंजी बन सकता है. अमित एक छोटे से गाम में रहता था, वह बच्पन से ही बहुत महनती और होश्यार था, लेकिन एक कमी थी, उसे समय का महत्वन नहीं पता था. वह अक्सर अपना समय खेल कूद और दोस्तों के साथ गपे मारने में बरबाद कर देता था. उसकी मां हमेशा उसे समय की कीमत समझाने की कोशिश करती, पर अमित के सिर पर से यह बातें गुजर जाती. एक दिन गाम में एक बुजर्ग संथ का आगमन हुआ. उन्होंने गाम के बच्चों को जीवन के महत्वपूर्ण सबक सिखाने का निश्चय किया. अमित की मां ने उसे संथ के पास भेजा, ताकि वह कुछ सीख सके. संथ ने सभी बच्चों को एक स्थान पर एकत्र किया और एक कहानी सुनाई. उन्होंने कहा, एक समय की बात है. एक राजा था, जिसने एक बहुत बड़ा बगीचा लगाया था. उसमें हर प्रकार के फल फूल थे. राजा ने अपने तीन बेटों को उस बगीचे की देखभाल करने के लिए कहा. तीनोंने बड़े मन से उस बगीचे की देखभाल की. परन्तु एक दिन राजा ने देखा कि बगीचा सूख रहा है. उन्होंने अपने बेटों को बुलाया और पूछा कि यह कैसे हो रहा है तीनोंने अलग-अलग कारण बताई राजा ने अंततह समझा कि तीनों अपने अपने कामों में इतने व्यस्त थे कि वे समय पर बगीचे की देखभाल नहीं कर पाए संद की यह कहानी अमित के दिल पर गहरी चाप छोड़ गई उसने सोचा कि अगर राजा के बेटे समय का सही उपयोग करते तो बगीचा सूखता नहीं उसने समझा कि समय की बरबादी किसी भी कार्य को खराब कर सकती है उस दिन से अमित ने ठान लिया कि वह समय का सही उपयोग करेगा अमित ने अपने दिंचर्या को बदलना शुरू किया उसने अपने खेल कूद और दोस्तों के साथ समय बिताने के बीच संतुलन बनाया पढ़ाई के लिए विशेश समय निकाला और अपने लक्षियों को पाने के लिए महनत करने लगा कुछ ही समय में अमित की महनत रंग लाई और वह गाम के सबसे होशयार बच्चों में गिना जाने लगा अमित ने स्कूल की परिक्षाओं में प्रथम स्थान प्राप्त किया उसकी महनत और समय की सही समझने उसे एक नई दिशा दी गाम वालों ने भी उसकी तारीव की और उसे प्रेरणा मान कर उसके पदचेहनों पर चलने लगे अमित ने उच्च शिक्षा के लिए शहर की ओर रुप किया वहां भी उसने अपने समय का सही उपयोग किया और एक प्रतिष्ठित कॉलेज में प्रवेश प्राप्त किया उसने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की और उसमें भी उत्कृष्ट प्रदर्शन किया उसके कॉलेज के प्रिंसिपल ने उसकी प्रशंसा करते हुए कहा अमित तुमने साबित कर दिया कि समय की कीमत समझने वाला व्यक्ति ही जीवन में सफलता प्राप्त कर सकता है अमित ने अपने जीवन में समय की कीमत समझ रही थी उसने अपने अनुभावों से जाना कि समय एक ऐसी संपत्ती है जो कभी लोट कर नहीं आती अगर समय का सही उप्योग किया जाए तो सफलता अवश्य मिलती है अमित की कहानी ने उसके गाव और शहर में एक नई उर्जा भर दी उसकी सफलता ने सभी को यह सिखाया कि समय का सही उप्योग ही व्यक्ति को महान बना सकता है संद की सिखाई कहानी ने अमित की जिंदगी बदल दी और उसने सभी को यह संदेश दिया कि समय का महत्व समझो और उसे व्यर्थ मत गवाओ अमित की इस प्रेरणा दायक कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि समय की कीमत को पहचानना और उसका सही उपयोग करना ही जीवन में सफलता का राज है जो व्यक्ति समय की कद्र करता है वही जीवन में उचाईयों को छू सकता है इसलिए हमें अपने समय का सदुप्योग करना चाहिए और प्रत्यक्षन का महत्व समझना चाहिए दोस्तों आशा करते हैं कि यह कहानी अपको अच्छी लगी होगी और कुछ सीखने को मिला होगा यदि अपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले